हेलो फ्रेंड्स, आज का Live Test आपको कैसा लगा है वीडियो को लाइक करके बताइएगा और कमेंट करके बताइएगा। तो आज के जो Live Test में क्वेश्चन थे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रखे गए थे, जो हर एग्जाम में कहीं ना कहीं क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाता है। तो अगर पहली बार इस चैनल में आप विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Iti fitter आपके लिए डेली Live Test करा रहा है फ्री में, और हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होते हैं। फिटर टर्नर मशीन इस तीनों ट्रेड के लिए यहाँ पे कॉमन रहेगा, क्योंकि सभी में क्वेश्चन इस टाइप के पूछे जाते हैं। 24 क्वेश्चन थे, 10 मिनट टाइम आपके लिए दिया गया था, और जो Live Test है वो यूट्यूब में ही आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी जाती है, है ना। तो Live Test अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके बताइएगा, और हम इस डिस्कस करेंगे सभी जो भी जो भी हमारे क्वेश्चन थे उनके राइट आंसर क्या होंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। वन ईयर बेवल प्रोटेक्टर की लिस्ट काउंट कितनी होती है? तो वन ईयर बेवल प्रोटेक्टर की लिस्ट काउंट पूछा है, तो यहाँ पे हमारी वन ईयर बेवल प्रोटेक्टर की यहाँ पे पाँच डिग्री होती है। अगर कुछ बच्चे वन डिग्री लगा रहे हैं तो वो गलत है, क्योंकि एक जगह गलत दिया हुआ इस वजह से। ठीक है, तो वन ईयर बेवल प्रोटेक्टर की लिस्ट काउंट हमारी पाँच पाँच डिग्री होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन से पूछा गया था, यदि बेल्ट का पुली के साथ रेपिंग कोण व संपर्क क्षेत्र अधिक होगा तो क्या प्रभाव पड़ेगा? तो हमने भी ये क्वेश्चन का हमने कल भी दिया था। इसमें कल के क्वेश्चन पूछा गया था कि संपर्क क्षेत्र अगर कम हो तो क्या प्रभाव पड़ेगा। अगर संपर्क क्षेत्र कम है तो टार्क कम ट्रांसमिट होगी, अगर संपर्क क्षेत्र अधिक है तो टार्क अधिक ट्रांसमिट होगी। राइट आंसर हमारा बी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया था, हाइपोयूटेक्टाइड कार्बन में प्रतिशत मात्रा होती है। देखिए, स्टील में कार्बन प्रतिशत मात्रा तीन प्रकार की होती है। जो स्टील होती है कार्बन की प्रतिशत मात्रा के आधार पर तीन प्रकार की पाई जाती है, हाइपोयूटेक्टाइड, यूटेक्टाइड और हाइपर और हाइपर यूटेक्टाइड। ठीक है, हाइपो और हाइपर, इसमें आपको कन्फ्यूजन होता होगा, तो इसमें कन्फ्यूजन एक बार हमने बताया भी था। हाइपर का मतलब क्या होता है, कोई व्यक्ति गुस्सा हो गया, और जिसमें गुस्सा जो व्यक्ति गुस्सा हो गया उसमें समझ लो कार्बन प्रतिशत मात्रा बढ़ गई। तो अगर आपको इस कन्फ्यूजन होता हो तो इसको याद रखिएगा, आपको नहीं होगा। तो अगर हाइपर में कार्बन की प्रतिशत मात्रा अधिक होती है, अधिक का मतलब 0.8 परसेंट से अधिक होती है, कहाँ तक होती है, 0.8 परसेंट से 2 परसेंट तक होती है हाइपर यूटेक्टाइड स्टील में। अब यहाँ पे पूछा हाइपो यूटेक्टाइड में, तो हाइपो हाइपो यूटेक्टाइड स्टील में हमारी कार्बन प्रतिशत मात्रा 0.8 परसेंट से कम होती है। ठीक है, और फिर जो हमारी बीच में कौन सी आती है, यूटेक्टाइड स्टील। यूटेक्टाइड स्टील में कार्बन प्रतिशत मात्रा हमारी 0.8 परसेंट होती है। ठीक है, याद रहेगा ना। तो ये सारे चीज़ याद रखिए, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। वो ऐसे पूछ सकता है कि 0.8 परसेंट वाली का 0.8 परसेंट कार्बन स्टील वाली उस उस स्टील को क्या कहेंगे, मतलब कोई स्टील है जिसमें 0.8 परसेंट कार्बन है तो उस स्टील को क्या कहेंगे, हाइपोयूटेक्टाइड कहेंगे कि यूटेक्टाइड कहेंगे कि हाइपर यूटेक्टाइड कहेंगे, तो उसको हम कहेंगे यूटेक्टाइड कहेंगे। ठीक है, चलिए याद रखिएगा ये सारे क्वेश्चन वे, वेरी इंपॉर्टेंट है। और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आपसे जो ये वाला जो question, question number four, vernier bevel protractor के तेईस मेन स्केल डिवीजन को कितने वन ईयर स्केल डिवीजन के बराबर बांटा जाता है। तो जो हमारा वन ईयर बेवल प्रोटेक्टर तेईस मेन स्केल डिवीज़न है वो हमारा बारह वन ईयर स्केल डिवीज़न के मान, बारह वन ईयर स्केल डिवीज़न के बराबर बांटा जाता है। इसी से हम एक वन ईयर स्केल का मान निकालते हैं। जहाँ पर जैसे हम तेईस मेन स्केल डिवीज़न बराबर लिखेंगे बारह वन ईयर स्केल, तो अगर हमारा निकालना है कि एक वन ईयर स्केल डिवीज़न का मान कितना होता है तो कैसे निकालेंगे, ऐसे लिख लेंगे बारह वन ईयर स्केल बराबर तेईस मेन स्केल डिवीज़न, तो एक वन ईयर स्केल बराबर कितना हो तेईस बटे बारह। तो फिर उसको जब हम सॉल्व करते हैं तो हमारा एक डिग्री पचपन मिनट आता है। अगर आपसे पूछे वन ईयर बेवल प्रोटेक्टर में एक वन ईयर स्केल का मान क्या, एक वन ईयर स्केल खाने का मान क्या होता है, तो एक डिग्री पचपन मिनट। याद रखिएगा ये क्वेश्चन बहुत ही पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया था फाइल में कन्वेक्सिटी का क्या अर्थ है। फाइल में कन्वेक्सिटी का क्या अर्थ है, फाइल में चौड़ाई में ऑप्शन है फाइल चौड़ाई में टेपर है, फाइल के फेस बीच में उभरे हुए हैं, रेती का टेढ़ापन है। तो फाइल में कन्वेक्सिटी का क्या होता है, कोई हमारी फाइल है उसमें दांते क्या होते हैं बीच में उभरे हुए रखे जाते हैं, तो उसी को हम बोलते हैं कन्वेक्सिटी फाइल। इसका फ़ायदा भी पूछा जाता है कि कन्वेक्सिटी रखने का फ़ायदा क्या होता है। फ़ायदा ये होता है कि फ्रिक्शन कम होता है, आवाज़ कम होती है। अगर हमारा जो फाइल है उसके बीच में जो दांते उभरे हुए ना रखेंगे तो क्या होगा, वो फिर चिपकेगी जॉब के साथ में, है ना, संपर्क क्षेत्र बिल्कुल मतलब, और बीच में फिर हमारा क्या होगा, बीच में किनारी हमारी फाइल जो है, किनारे की जो फाइल का फेस है उसके जो किनारे हैं वो हमारे ख़राब हो जाएंगे। मतलब फाइल है तो उसमें इसमें ज़्यादा फोर्स लगेगा किनारों में, तो किनारों में जब ज़्यादा फोर्स लगेगा तो उसमें क्या होगा, हमारे दांत ख़राब हो जाएंगे। इस वजह से दांत बीच के दांतों को थोड़ा उभरा हुआ बनाया जाता है ताकि जो किनारे हैं वो हमारे जो फाइल के दांत हैं वो ख़राब ना हो, जल्दी घिसे नहीं, ठीक है। जैसे कि पुरानी फाइल पुरानी फाइल आपने यूज किया होगा तो फिर वो मेटल रिमूव नहीं करते क्योंकि उनके फाइल के दांत जो हैं ख़राब हो चुके होते हैं, ठीक है। और ये अच्छा क्वेश्चन था। नेक्स्ट इसका आंसर हमारा होगा बी ऑप्शन, आ गया होगा समझ में। और पिनिंग ऑफ फाइल भी याद रखिएगा, पिनिंग से भी क्वेश्चन आता है कि फाइल के दांतों के बीच में जो कण होते हैं मेटल के कण, वो ही फंस जाना हमारा पिनिंग ऑफ फाइल कहलाता है, वो भी याद रखिएगा। वेल्ड वेल्ड गेज द्वारा मापा जाता है। वेल्ड गेज द्वारा हम क्या मापते हैं, ऑप्शन है बाहरी व्यास, अंदरूनी व्यास, फिलर मेटल की मोटाई, दो मेटल दो मैटिंग पार्टों का गैप, ये चार ऑप्शन थे। तो वेल्ड गेज कहाँ से लिया गया है क्वेश्चन हमारा, ये हमें समझ में आना चाहिए वेल्डिंग वेल्डिंग चैप्टर से। तो वेल्ड गेज के द्वारा हम क्या मापते हैं, फिलर मेटल की मोटाई मापते हैं। राइट आंसर हमारा सी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। जो हमारे साथ अभी इस लाइव स्ट्रीमिंग के साथ जुड़े, जो हमारा लाइव चैट के माध्यम से होता है, तो अभी इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें ताकि हम और आपके लिए ऐसे डेली Live Test कराते रहेंगे। ट्रेमल किस प्रकार का टूल है, ट्रेमल ऑप्शन है बाहरी माप, अंदरूनी माप, मार्किंग। तो ट्रेमल हमारा मार्किंग टूल है। इसके द्वारा हम क्या करते हैं, बड़ा चाप लगाते हैं ना, बहुत जैसे डिवाइडर के द्वारा हम लगाते हैं तो डिवाइडर से अधिक बड़े साइज का हम ट्रेमल के द्वारा चाप लगाते हैं।
ड्रिल का लिप क्लियरेंस एंगल कितना होता है? बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये क्वेश्चन गलत किया है, किसी ने आठ से बारह लगाया तो किसी ने बारह से पंद्रह लगाया, किसी ने सही भी किया है। तो ड्रिल का लिप क्लियरेंस एंगल पूछता है क्वेश्चन में तो हमारा आठ से पंद्रह होगा। अगर वो पूछे सामान्य कार्य के लिए ड्रिल का लिप क्लियरेंस एंगल कितना होगा तो बारह से पंद्रह होगा। ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, दो क्वेश्चन पूछता है, ड्रिल का लिप क्लियरेंस एंगल पूछे तो आठ से पंद्रह, अगर सामान्य कार्य के लिए ड्रिल का लिप क्लियरेंस एंगल पूछे तो बारह से पंद्रह। ठीक है, याद रखिएगा दो क्वेश्चन। और ड्रिल का लिप एंगल पूछे तो उनसठ डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य कार्य के लिए ड्रिल का लिप क्लियरेंस एंगल कितना होता है? देखिए सामान्य कार्य के लिए पूछा है तो जैसे अभी हमने बताया बारह से पंद्रह होता है। राइट आंसर यहाँ पे हमारा सी ऑप्शन हो जाएगा। याद रखिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हेलिक्स एंगल और हेलिक्स एंगल को और किस नाम से जानते हैं? अगर आप डेली वीडियो देख रहे हो तो कहीं ना कहीं रिलेटेड क्वेश्चन हम आपको Live Test में प्रोवाइड कराते हैं, जिससे कि आपके अच्छे मार्क्स आएँ और आपके प्रैक्टिस हो सके, है ना, क्वेश्चन की याद हो जाएंगे बिल्कुल आपको कि एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तुरंत आप टिक कर दो कि हमारा rack angle right answer. Helix angle को दूसरा नाम क्या होता है? रैक एंगल, और भी इसका एक और क्या नाम होता है? फ्लूट एंगल होता है। हेलिक्स एंगल का सामान्यतः हमारा एंगल कितना होता है? सामान्यतः तो साढ़े सत्ताईस डिग्री होता है। और हेलिक्स एंगल तीन टाइप के, H N S, H hard type के लिए, एन नॉर्मल धातु के लिए, एस जो हमारे सॉफ्ट मेटल उनके लिए। ठीक है, उनके भी हमने एंगल भी आपको याद कराया दिया था कल के वीडियो में। इलेक्ट्रोड होल्डर का जबड़ा, जो इलेक्ट्रोड होल्डर में जो जा होता है वो हमारा किस मेटल का बनाया जाता है? ऑप्शन है कॉपर, ब्रास, लेड, निकिल। तो इलेक्ट्रोड होल्डर का जो जा होता है वो हमारा कॉपर का बनाया जाता है। राइट आंसर यहाँ पे हमारा ए ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या पूछा गया था, किस टूल द्वारा अंदरूनी थ्रेड काटी जाती है? तो कौन सा टूल है जिसके द्वारा हम अंदरूनी थ्रेड काटते हैं? तो ये चार ऑप्शन थे। तो टैप द्वारा हम अंदरूनी थ्रेड काटते हैं और डाई और डाई स्टॉक द्वारा हम बाहरी थ्रेड काटते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया था डायमंड पॉइंट छेनी है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा सा अगर इसमें अगर आप कंफ्यूज होते तो गलत कर सकते हैं क्वेश्चन। डायमंड पॉइंट छेनी में आप क्या लगा सकते हैं, इसका पॉइंट डायमंड का होता है, ऐसा नहीं होता है। डायमंड पॉइंट छेनी जो हमारी जो चीज़ल है उसे एक डायमंड क्यों नाम दिया गया? डायमंड इसलिए दिया गया क्योंकि यह जो चीज़ल होती है हीरे की तरह तेज होती है, इसका जो कटिंग एज होता है वो हीरे की तरह तेज होता है। तो और इसका वर्गाकार कोने बनाने में करते हैं, तो ये भी याद रखिएगा, वर्गाकार कोने ग्रूव बनाने में हम डायमंड पॉइंट चीजल का यूज करते हैं। इसकी धार हीरे की तरह तेज होती है। राइट आंसर यहाँ पे हमारा सी ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया था फेस प्लेट में किस प्रकार के स्लॉट कटे होते हैं। तो कल के क्वेश्चन में मिस्टेक हुई थी, इस वजह से इस क्वेश्चन को हमने रखा है ताकि आपको कोई भी क्वेश्चन हमारे द्वारा गलत आपको न बताया गया तो बताया जाए। तो फेस प्लेट में कल के क्वेश्चन में था कैच प्लेट में किस प्रकार के स्लॉट कटे होते हैं। तो कैच प्लेट में हमारा यू आकार का स्लॉट कटा होता है, है ना। और जो हमारा फेस प्लेट होता है उसमें हमारे टी, टी आकार के स्लॉट कटे होते हैं, ठीक है। राइट आंसर हमारा यहाँ पे ए ऑप्शन हो जाएगा। अगर यहाँ पे कैच प्लेट होता तो हमारा you slot answer होता। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है welding screen glass current range के अनुसार कितने नंबर से कितने नंबर तक मिलते हैं। जो हम वेल्डिंग स्क्रीन ग्लास यूज करते हैं ना, तो वो करंट रेंज के अनुसार अलग अलग आती है, तो वो कितने नंबर से कितने नंबर तक पाई जाती है, वो हमारी पाँच से चौदह नंबर तक हमारी पाई जाती है। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे पाँच पाँच से चौदह, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सोलह में हमसे क्या पूछा गया था, क्वेश्चन नंबर सोलह हमसे पूछा गया था सामान्य इलेक्ट्रोड, सामान्य इलेक्ट्रोड किस लंबाई में नहीं होता है। तो याद रखिएगा जो सामान्य इलेक्ट्रोड होता है वो हमारा ढाई सौ, तीन सौ और साढ़े तीन सौ और साढ़े चार सौ में पाया जाता है। चार साइजों में हमारा सामान्य इलेक्ट्रोड मिलता है। कौन कौन सा, ढाई सौ, फिर उसमें पचास जोड़ दो तीन सौ, फिर उसमें पचास जोड़ दो साढ़े तीन सौ, फिर सौ जोड़ना है साढ़े चार सौ। तो ऐसे याद रखना है, पहले पचास जोड़ो पचास जोड़ो फिर सौ जोड़ दो, तो ढाई सौ, फिर इसके बाद तीन सौ, इसके बाद साढ़े तीन सौ और इसके बाद हमारा साढ़े चार सौ। ये हमारे इस साइज के हमारे इलेक्ट्रोड पाए जाते हैं और चार सौ एम का हमारा इलेक्ट्रोड नहीं पाया जाता। हो सकता है चार सौ की जगह पे वो डेढ़ सौ आपको दे दे, डेढ़ सौ एम का भी हमारा इलेक्ट्रोड नहीं पाया जाता। ढाई सौ एम और तीन सौ एम, साढ़े तीन सौ एम और साढ़े चार सौ एम का पाया जाता है, ठीक है। याद रखिएगा ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है। बेवल प्रोटेक्टर की शुद्धता होती है, बलबीर सिंह में इसका पाँच डिग्री दिया हुआ है। जो भी बच्चे बलबीर सिंह फॉलो करते हैं बुक का, तो वो इस क्वेश्चन को सॉल्व कर ले, मतलब कि उसमें एक डिग्री आप लगा लीजिए, है ना। इसमें भी आप लोग डिबेट करते हैं। राइट आंसर श्योर है बिल्कुल एक डिग्री। बेवल प्रोटेक्टर की जो हमारी लीस्ट काउंट होती है एक डिग्री होती है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया था ड्रिल का लिप लिप एंगल कितना होता है। तो ड्रिल का लिप एंगल हमने पूछा है तो उनसठ डिग्री। अगर ड्रिल का लिप लिप क्लियरेंस एंगल पूछता तो आठ से पंद्रह डिग्री। सामान्य कार्य के लिए लिप क्लियरेंस एंगल पूछे तो बारह से पंद्रह डिग्री। अगर हेलिक्स एंगल ड्रिल का हेलिक्स एंगल सामान्यतः पूछे तो साढ़े सत्ताईस डिग्री। अगर ड्रिल का पॉइंट एंगल पूछे तो एक सौ अठारह डिग्री। ऐसे सब सारा कुछ आपको याद रखना है, है ना। और नर्म धातु के लिए ड्रिलिंग कार्य के लिए, नर्म धातु के ड्रिलिंग कार्य के लिए प्रयोग किया जाने वाला ड्राइव है, तो कौन सा ड्राइव है हमने कल आपको बताया था, कमेंट करके बताएं।
कल आपको याद कराया था ये क्वेश्चन, गलत नहीं होना चाहिए। एच एस एन आर, ये चार ऑप्शन है, है ना। तो हमने बताया था कि जो हमारा हेलिक्स एंगल है थ्री टाइप के होते हैं और उसमें एच टाइप का जो हेलिक्स एंगल होता है वो हार्ड धातुओं के लिए प्रयोग करते हैं। फिर हमारा एन आता है, एन का मतलब होता है नार, नॉर्मल, एन का मतलब क्या होता है नर्म धातुओं के लिए, ठीक है। नर्म धातुओं के लिए एन टाइप का प्रयोग करते हैं। एस का मतलब होता है जो हमारे सॉफ्ट मेटल हैं, ठीक है, सॉरी एन का जो प्रयोग करते हैं वो हमारा प्रयोग करते हैं नॉर्मल कार्यों के लिए, नॉर्मल जो हमारे धातु हैं, ठीक है। एन का मतलब क्या है, यहाँ पे कंफ्यूजन मत होइए, क्योंकि हमने भी देखा है नर्म धातु के लिए यहाँ पे कुछ बच्चों ने एन लगाया है, क्योंकि नर्म से हम समझ रहे हैं कि एन होगा तो एन हमने लगा दिया है, नहीं। देखिए सीरियल हमारा क्या होता है, एच होता है, फिर हमारा एन होता है, फिर एस होता है, ठीक है। सीरियल से पढ़ते हैं। एच का मतलब हार्ड धातुओं के लिए हम हेलिक्स एंगल प्रयोग करेंगे। इसके बाद एच के बाद एन आता है। एन का मतलब क्या है, नॉर्मल धातु के लिए, नर्म नहीं, ठीक है। क्या है, नॉर्मल धातु के लिए हम एन टाइप हेलिक्स एंगल का प्रयोग करते हैं। फिर हमारा एस आता है, एस किसका प्रयोग करेंगे, सॉफ्ट मेटल के लिए, नर्म धातु के लिए। तो नर्म धातु के लिए ड्रिलिंग काल में प्रयोग किया जाने वाला हमारा कौन सा ड्राइव प्रयोग करेंगे, एस टाइप प्रयोग करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे एंगल याद कर लीजिए, एच टाइप हेलिक्स एंगल का angle, H type helix angle का एंगल कितना होता है, 10 से 13 डिग्री होता है। और एच एन, एन का कितना होता है, इसका 10 से 13 हो गया, इसका हमारा होता है अठारह से 30, एन का कितना होता है 18 से 30 और इसका होता है 35 से 40, ठीक है। ये सब याद रखिएगा, बहुत क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। प्लेन कार्बन स्टील का मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है, प्लेन कार्बन स्टील का मेल्टिंग पॉइंट आपसे पूछा है, तो इसका हमारा मेल्टिंग पॉइंट होता है चौदह सौ डिग्री, सॉरी तेरह सौ डिग्री सेंटीग्रेड होता है प्लेन कार्बन स्टील का मेल्टिंग पॉइंट, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया था वन ईयर बेवल प्रोटेक्टर के एक मेन स्केल का मान, तो वन ईयर बेवल प्रोटेक्टर के एक मेन स्केल का मान हमारा कितना होता है friends, one year bevel protractor के एक मेन स्केल का मान होता है एक डिग्री। अगर एक वन ईयर स्केल का मान पूछता है तो वहाँ पर होता है एक डिग्री पचपन मिनट। कैसे निकालते हैं, तो जो हमने बारह वन ईयर स्केल खाने का खाने का मान जो होता है तेईस मेन स्केल डिवीजन के मान के बराबर होता है, वहाँ से वन एक वन ईयर स्केल के बराबर वहाँ से मान निकालते हैं, ठीक है। तो जब भी हम वो वन ईयर बेवल प्रोटेक्टर वाला जब टॉपिक उठाएंगे वन ईयर बेवल प्रोटेक्टर का, तो उसमें हम सारा कुछ क्लियर करेंगे, है ना, क्योंकि ये हमारी एमसीक्यू क्लास है तो एमसीक्यू के हिसाब से आपको पढ़ाएंगे। हैंड फाइल होती है, हैंड फाइल हमारी मोटाई में टेपर होती है, चौड़ाई में टेपर होती है, मोटाई में समांतर होती है, चार ऑप्शन। तो हैंड फाइल जो होती है इसे हम सेफेज फाइल भी बोलते हैं, और ये हमारी मोटाई में हमारी टेपर होती है, जबकि चौड़ाई में हमारी समांतर होती है, ठीक है। तो मोटाई में हमारी ये फाइल टेपर होती है, जबकि चौड़ाई में हमारी क्या होती है फ्रेंड्स, चौड़ाई में हमारी समांतर होती है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या पूछा जा रहा है, अगर ये पूछे कि मोटाई में कितनी टेपर होती है, तो मोटाई में हमारी कितनी टेपर होगी, हमारी ये हमारी मोटाई में कितनी फ्रेंड्स टेपर होगी, बताइए फ्रेंड्स कमेंट करके। अगर हमारी सॉरी चौड़ाई में हमारी समांतर होती है, ठीक है, मोटाई में हमारी फाइल हैंड फाइल क्या होती है, टेपर होती है। तो ये हमारी मोटाई में कितनी टेपर होती है ये कमेंट करके आपको बताना है। तो जब वीडियो अपलोड हो जाए वहाँ पर आपको कमेंट करके बताना है इस क्वेश्चन का आंसर। दो बट्टे तीन अथवा एक बट्टे तीन, ये दो हमने ऑप्शन दिए हैं। किस टाइप का टेपर लीड एंगल दस डिग्री होता है, तो किस टाइप का टेपर लीड एंगल हो, दस डिग्री होता है, वो हमारा होता है finisher tap, taper tap, intermediate tap. कल हमने याद कराया था ना लीड एंगल कितना होता है, तो हमने फिनिशर टैप का याद कराया था। फिनिशर टैप को हम बॉटमिंग टैप भी कहते हैं, इसका एंगल हमारा बीस डिग्री होता है। टेपर टैप को प्रथम टैप कहते हैं, इसका लीड टेपर लीड एंगल दस डिग्री होता है, सॉरी चार डिग्री होता है टेपर टैप, क्योंकि प्रथम टैप है। इंटरमीडिएट इंटरमीडिएट टैप हमारा सेकेंड टैप के अंतर्गत आता है, ये हमारा इसका हमारा टेपर लीड एंगल दस डिग्री होता है। राइट आंसर सी ऑप्शन हो जाएगा। डायल कैलिपर की शुद्धता होती है, अच्छा क्वेश्चन है, किसी ने लगाया होगा ये वाला है ना, इसको नहीं लगाना है। अगर किसी ने इसको लगाया भी नहीं लगाना। अगर यहाँ पे zero point zero five M M होता तो फिर यहाँ पे हमारा सही होता ऑप्शन, क्योंकि डायल डायल कैलिपर के माध्यम से हम हमारी जो लिस्ट काउंट होती है, शुद्धता जो होती है वो हमारी पॉइंट जीरो टू एम एम भी होती है, पॉइंट जीरो वन एम एम भी होती है, पॉइंट जीरो फाइव भी एम एम होती है। लेकिन ऑप्शन के अकॉर्डिंग हम कौन सा सिलेक्ट करें, क्योंकि एक माइक्रोन तो हमारा होता नहीं है, तो डायल कैलिपर की शुद्धता हमारी पॉइंट जीरो वन एम एम जो सबसे कम माइक्रोमीटर की तरह यह हमारा माप देता है। राइट आंसर हमारा बी ऑप्शन हो जाएगा। तो आज की Live Test में बस इतने ही क्वेश्चन थे, और वीडियो आपको कैसा लगा है कमेंट करके बताइएगा। और ऐसे ही डेली Live Test हम आपके लिए कराते रहेंगे। बस आपके लिए क्या कर, आपको क्या करना है, इस वीडियो को शेयर करना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, कमेंट करके फीडबैक बताना है। ये आपको काम करने में बस दस मिनट लगेगा और हमें पेपर बनाने में दो दो से तीन घंटे लग जाते हैं, तो ये समझ लीजिए। तो आप, आप आपका दस मिनट है, हमारा दो से तीन घंटे हैं। बाकी आप लोग थोड़ा सा जो आईटीआई जो AITT वाला जो एडमिट कार्ड नहीं डाउनलोड हो रहा है, तो आपसे रिक्वेस्ट है आप नाइट में या मॉर्निंग में चार बजे आप ट्राई कीजिए, ठीक है। बहुत सारे फ्रेंड्स के मैसेज वगैरह आ रहे हैं तो डाउनलोड नहीं हो रहा है, क्योंकि हम सबका डाउनलोड करके तो नहीं भेज सकते हैं, फिर भी हम ट्राई किए तो डाउनलोड नहीं हो रहा। आप नाइट में चेक कीजिए, हो जाएगा, ठीक है। तो ओके फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। रिजल्ट आपको हमने टेलीग्राम चैनल पे दे दिया होगा और वहाँ पे आपने देख भी लिया है, और कम्युनिटी टैब में भी डाल देते हैं। टेलीग्राम चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उसे आप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको सारे नोट्स वगैरह आपको मिल जाएंगे, ठीक है। और व्हाट्सएप ग्रुप भी आप ज्वाइन कर लीजिए, आपको बहुत कुछ फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। बाय बाय, टेक केयर। और सभी से सभी से शुभ रात्रि, ठीक है। अपना ख्याल रखें, दूसरों का भी ख्याल रखें। Bye bye, take care.